Hello students, this is Ishaan Agarwal, I welcome you all to the Menti Batche channel, I hope तुसी सारे ने मेरी पुरानी वीडियो ज़रूर देखी होगी, एही वीडियो शुरू करन तो पहला मैं थो नूँ सारे ने एक रिक्वेस्ट करना चाना है, जो स्टुडेंट्स ने है दक मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखी है, ता पहला है, जो दो भी कोई भी बिजनस दी आपा, इनीशल ट्रांजेक्शन कर देखी है, सब तो पहली ट्रांजेक्शन हुन दी है, जी में तुसी बिजनस कोई ऐसेट बगरा परचेस किती, ता सब तो फर्स्ट एंट्री डेडियो आपा रिकॉर्ड कर देखी है, और जर्नल दे कर देल्या है, एननु आपब भूग, एन आप भूग एक्युपीर्ण विग जे दीन है इनन इत हरत बाद, जब सारे आप जर्नल दी अंट्री से रिकॉर्ड कर देल कर देल्या ए तो आपस दे ट्रेंस प्रस्टेशन का रिकॉर्ड कर देन्या तो आप ज़े अंच छीक पर पर्चेस किती हो वे ते उदि आप अपा एंटरी 5 तरीक नूं कर रहे हैं नहीं आप अगर 3 तरीक नूं ही चीज़ पर्चेस किती है जो आप जनल जे अंटरी रिकॉड करांगे ता तिन दी डेट ना लही करांगे सेकंड श्टेज आंदी है लेजर जो अपनी जर्णल दे एंटर बीच पोस्ट होएं दी है उस तो बाद होएंटर दी नो आपा ट्रांसफर कर दे हैं कि देविच लेजर देविच लेजर दे वीच आपा एकाउंट्स मन आने हैं जिसनाल आपानू बैलेंसिस पता लग दे हैं ओ बैलेंसिस आपानू की दाज दे हैं इन दी एंड ओफ दा इयर जाके कि आपाने पूरे साल च किन्नी परचेस किती है किन्नी सेल किती है किस तो किन्ने पैसे लेने है सारे जिन्ने भी balances है वो अपनो एथो पता लाएं दे है एहे अपना balances जाननली बनाने है accounts दे जि मैं suppose करो तुसी purchase किती पुरे साल तुसी एंडेचे देखना चालने हो कि तो ने पुरे साल किन्नी purchase किती है तो नो लेजर दस होगी ठीक है उस्तो बाद आप अपना आने trial balance ये सारे balances जडे एंडेचे अपने को balances बाच दे हैं ये नो आपा shift कार दिने है कले balances नो trial balance दे विच ये विचे debit ते credit side हों दिया है ये आपनो 10 दिन दिया है कि इनने अपना debit balance पे है जिननी भी final accounts चाहिए आपा entries कर दे हैं ओहो आपा trial balance तो देखके ही कर दे हैं क्योंकि trial balance आपनो एक summary दे दिन दे सारे accounts दे balances दी ठीक है ये आपनो समरी दिन दे सारे account दे balances दी जिस नाल आपा ओहो balances नो अलगलग account दे विच ट्रांसफर कर दे हैं आपा final accounts के दिनने हैं क्योंकि आपा इनु साल दे end चाह बनाने हैं एहे आपानो की कुछ दाज दे हैं जिटा trading account हुंद है एहे आपानो दाज दे gross profit ते gross loss एहे आपानो दाज दे है कि आपानो किन्न gross profit होय है किन्न gross loss होय है इस चापा purchase दे sale दी entry सिरफ record कर दे है trading account trading थोनु पता ये trading दा मतलब क्यों दे exchange of goods यानि कि sale and purchase of goods ताहीं ये दा नाम दे trading account है उस्तो बाद जदो trading account बन जन दे जदो आपानो profit पता लाएंद है gross profit दे loss पता लाएंद है उस्तो बाद आपा बनाने P&L account ये है अपानो की दाज़ दे net profit and loss net profit and loss दो मतलब की होय है जदो आपनो को ग्रॉस profit आ गया sale and purchase करके जदो आपना profit निकले आया उस्तो आपा अपने सारे business दे expenses जदो less कर दिनने है उस्तो आपनो net profit पता लाएंद है फिर जदो आपना P&L account बन जदो है फिर जदो आपने को net profit निकले आंद है उस profit नो आपा shift कर दे है balance sheet ये दे वीच आपा सारी asset liabilities थो नो में पेलना ही दुसे आशीगा की कुछ record कर दे है और सारा कुछ आपा इस रिकॉर्ड कर दे है चीदे नाल आपानू business दी final position बता लग दिया है सो balance sheet आपानू की दास दिया है final and financial भी क्यारीन दिया है position balance sheet आपानू दास दिया है financial position of the business ते trading and P&L account आपानू की दास दिया है financial performance ट्रेडिंग ते P&L दास दिया है financial performance of the business ते balance sheet आपानू दास दिया financial position क्या अपने business दी position good है बैड है क्या अपने कुल assets जादा है liabilities जादा है सो बस उसी इना का या रखना है journal नो bookkeeping कह दिया है initial stage of accounting हुन दिया ledger आपानू एक balances दिया है आपने अगर balances जानना है closing balance किनना है हर एक अकाउंट दा ता आपा ledger create कर दे है trial balance आपनू ओही balances दे एक summary दास दिन्दे है summary of balances उस्तो बाद आपा एही entries दे आल final account create कर दे है final account दे अंदर तिन अकाउंट आँ दे trading P&L ते balance sheet trading ते P&L आपानू financial performance दास दे है trading account दा मतलब उन्द है sale and purchase of goods and services so आपा इस चोहों सारी entries record करांगे जो sale and purchase दे regarding है ते ओहों सारे expenses record करांगे जो अपनी purchase दे regarding है expenses only regarding to purchase and direct expenses ही record करांगे लेकिन sale दे regarding कोई भी आपा expenses दे रिकॉर्ड नहीं कर दे अगर तुसी कीसे दा भी trading account देखांगे ता हे लाइन थो नू हमेशे लिखी मिलूगी कि यह trading account है कोई X,Y,Z company दा for the period ending कत्ती तिन 2,000 उन्हीं थो नूमें अपनी पुरानी वीडियो तो दिस्या सी कि अपने जड़ा financial year हुंदे है ओहो एक अप्रेल तो शुरू हुंदे है ते कत्ती मार्च नू खतम हुंदे है पूरे साल दा हुंदे है सो कत्ती तिन 2,000 उन्हीं दा मतलब की होया जड़ा ही accounting period है सो आपा इस केड़ी-केड़ी entry record कर रहे है 1,4,2,18 तो लेके कत्ती तिन 2,000 उन्हीं तक दिया अपा जिन यह भी entries है वह सारी है record यह थे थो उन्हों दो sites दिख रही है जीदे विच मैंने कुछ entries टू ना लिखी है ते right side दी मैंने entries अपनी buy ना लिखी है जो entry अपा टू ना लिख दे है उस side नो अपा करने है debit debit side ते दूसरी side नो आपा करने है credit side debit side ते आपा अपनी सारी purchases अपना सारे expenses record करांगे जो भी purchases regarding होई है ते sale दे ते credit side ते जिननी भी अपनी sale होई है जो भी अपनो income होई है sale दे regarding ओह आपा लिखांगे तो देखो पहली आपा देख दे है की है to opening stock opening stock दा मतलब हो गया जिनना अपना पुराना stock 85 ओहो किन्ना है opening stock यानि की अपने शुरुवात चनमा stock जड़ा open किता है पुराने साल दा अगर अपने पुराने accounts अगर चक के देखांगे तो अथे अपने closing stock दी value ही आपा नमे साल दी opening stocks लिख दे जि मैं suppose करो पुराने साल अपने को पांज लाक दा stock पे आसीगा ता अपने अपनिंग stock करके लिखे दांगे उले 5 लाक इस साल जड़ी तो निनमी purchase किती है अपने two purchases ना लिखे दांगे ते देखो हुन तो नमाल अगर खरीद देओ ता कई वर कि उन्दा कुछ माल थो नू नहीं चाहिए ता अपने एक्स्पायर हो एंदा ता तुस्यों company नू वापिस कर दिन्यों और उन्व अपकने return outwards यानि कि return करता outwards माल अपना बाहर गया so purchases अपने नाल इन हुई ता अपने outwards करती है यानि कि यह की बन गया net purchases याद रखियो कि जड़ी आपा entries वोरे लिख दे हैं हमेशा net effectally entry होंदी है net entries होंदी है मलब कि अगर उष्ट कुछ less या फिर कुछ add करना होंदा है सारा कुछ करके ही आप उरे लिख दे है उस्तो बाद अपने अंधे direct expenses जड़े अपने business दे related direct expenses होंदे है यह में आपा labor charges दिनने है wages होगे यह सारे अपने direct expenses है business regarding ओह आपा उरे note कर दे हैं हुन देखो कई बार उरे की लिख होंदा है two wages and salaries वह भी अपना direct expenses होंदा है बस याद रखना है अगर पेलना wages लिखे है ताव trading account ची जाओगा अगर उरे यह दी जगह लिखे होंदा two salary and wages two salary and wages एहे अपना record नहीं कर दे उरे क्यों एहे salary होगी क्योंकि अगर लिखे होंदा two wages and salaries एहे अपा उरे record कर दे क्योंकि अपा wages पे कितिया ने ठीक है याद रखना है wages अपना होंदा है direct expense एहे होंदी यह salary होंदी है अपनी इंडरेक्ट expense होंदा है यह अपा P&L account यानि की profit and loss account से record करांगे उस तो बाद आपा freight inward freight inward जो आपा माल मंगवानने है आपा पाड़ा दिनने है ता हो बायर नो ही देना पैंदा है जो पर्चेशर होंदा है सो करके अपना हो भी entry उर्या पर record करांगे अपना direct expense हो गया परचेश दे रिगार्डिंग जाता कितों कितोंने माल पर जयते हो दो पर फ्रेट दिता है तो ने पाड़ा दिता है ताथ उसी ओह रिकॉर्ड नहीं करना तो जो भी expenses expenses आउटवर्ड जिनने भी expenses होंगे अपने ओहो अपा ट्रेडिंग अकाउंट्स नोट नहीं करने ओहो सिद्धा आपकरांगे profit and loss अकाउंट्स जो आपके हजे पढ़ांगे ट्रेडिंग अकाउंट्स सिर्फ डिरेक्ट एक्सपेंसिज रिकॉर्ड करने है पर्चेजिज रिकॉर्ड करने है ते सेल रिकॉर्ड करने है हुन देखो क्रेडिट साइड थे सब्तों पेल आपके लिखांगे buy sales जिननी आपने पूरे साल सेल किती है हुन आपका कई वर समान बेच दिनने हैं ते कुछ आपका कस्टमर वापिस कर देंदे आपकानों समान ओहुँ आपका लेस्ट कर दांगे सो यह की बन गया नेट सेल्स जिम्योक थे अपकाने पड़े पिछे नेट पर्चेज इत्थे हो में नेट सेल्स अपम लेस्ट करके ही लिखांगे अगले साल यही क्लोजिंग स्टॉक बन जुगा ठीक है अगले साल यही क्लोजिंग स्टॉक लिखांगे जो अपना बच गया अगर अपने को क्रेडिट साइड दी वैल्यू जादा आ रही है ते डैबिट दी काटा रही है ता हो अपना ग्रॉस प्रॉफिट बन जुगा क्योंकि अगर एह साइड जादा बढ़ी है ता इना दोना नो बैलेंस करन ली जिनना भी डिफ्रेंस बचुगा अपने एह साइड ते लिखांगे न उरे लिखांगे तो इस साइड ते अगर अपने बैलेंस लिखाता हो तू ग्रॉस प्रॉफिट करके लिखांगे यानि कि अपने को लोग प्रॉफिट बचे सेल अपनी जादा है ते खर्चे अपने कर्ट है ठीक है सेल जादा है खर्चे कर्ट है ता प्रॉफिट ही होया अगर अपने खर्चे जादा हुंदे पर्चेजिस जादा हुंदी खर्चे जादा हुंदे अगर बैलेंस अपने एथे लिख देता है लॉस हो यानदा सो याद रखना ही फिर जो दो एही जड़ा बैलेंस हुंद है एही अपनेक्स अकाउंट शिफ्ट कर दें जोड़ा मैं तुम दुस्या सीगा ट्रेडिंग तो बाद प्रॉफिट और लॉस अकाउंट बन दें क्योंकि इस्ट जिननी भी आपा कैलकुलेशन कर दें जो मैं तुम पिछे एंटरी समझाई है उसी देनल ही कर दें देखो कॉस्ट ऑफ गुड्स ओल्ड की उन्दे है जड़ी आपा गुड्स सेल कर दें दे है उन्ना दी रियल कॉस्ट अपनू की पाई सेगी उन्नू कह दिन पिलना देखो कॉस्ट ऑफ गुड्स ओल्ड की में निकल दे है लेफ्ट साइड दी जड़ी यह चीज़यां हो सारीयां प्लस हो नहीं है जो मैं तो नूँ पिछे चार्च दिखाई है ने ओपनिंग इन्वेंटरी प्लस नेट परचेजिस प्लस डिरेक्ट एक्सपेंस प् अपने को लास्ट किनामाल बाच गया जो दो अपने को सेल माइनस नहीं होंदा ते चाहिए अगर गीवन होवे भी आपा तामी सेल नहीं माइनस करनी क्योंकि फिरो देना अलता अपना सिरफ ग्रॉस प्रॉफिट निकला होगा तो अपने रियल कॉस्ट जाननी है कि जड़ ते आनल ओपनिंग इन्वेंटरी प्लस नेट पर्चेज नेट पर्चेज न मतलब क्यों आया जिन्नी अपने पर्चेज करती कुछ रिटर्न जोगी आपनों कुछ गूड्स वापिस आ अगया उनना ने अपने लेस करती है उनना नो अपने पर्चेज जिस कह दें डिरेक एक्सपैंसिस फ्रेट इन्वर्ड कैरिज इन्वर्ड याद रख्यों इन्वर्ड वर्ड एंड माइनस क्लोजिंग इन्वेंटरी यह उन्दा कॉस्ट ऑफ गूड्स ओल्ड ते कई बर कोशिंच आपनों पुछ लिन दे हैं सुन ग्रॉस प्रॉफिट दसो ता अगर थो न हुन देखो एक्जांपल दे रिलेटेड में तो नहीं का नुमेरिकल करवाना है बिलना जिनल तो नहीं सारा कुछ क्लियर हो जुगा हुन तुसी देखो खुद ते आनल देखो कि आपकी की चीज़ चुपा इंक्लिवड करांगे कैल्कुलेशन वक्त ओपनिंग पहले तुसी डिसाइड करने आप इसच की की लवांगे अगर आपने सीओ जीएस कटना है सीओ जीएस की उन्दा है कॉस्ट देखो आपनों की कुछ गिवन है ओपनिंग इंवेंटरी दिता हुए है कि 50,000 रुपीज प्लस पर्चेजिस लेकिन पर्चेजिस के डिक रहांगे नेट पर्चेजिस हुन देखो आपनों कोई रिटर्न आउटवर्ड है यानि कि आपने पर्चेज किती सी ते उस चो कुछ पर्चेज आपने वापिस करती पर्चेजिस आपनों भी ही आर दियां ते रिटर्न आउ इस दा है कि दास हजार को इनेट पर चेजिस हैं कन्फ्यूज नहीं हो न उस्तों बाद आपकी है कोई डिरेक्ट एक्समेंसिस आपानु गिवन है आद देखो डिरेक्ट लेबर लिखा हुए हुआ है कि दो अजार कि तो अश्ति वर्द डिरेक्ट यूज किता हुगा जड़ा भी डिरेक्ट एक्समेंसिस अवह हुआ हुँ देखो अपनु फ्रेट इन्वर्ड दिटा हुए कि नहीं फ्रेट इन्वर्ड हां दिता हुए 500 रुपया कि यह विए आपप औरे नोट करलां होंगे कि सेलरीज एवी अपने डिरेक्ट एक्सपेंसिस नहीं है नहीं अगर उन्हें वेजिस लिए होंदा फिर अपना ले लिन दे एन्ना दा टोटल अगर करोंगे किन्ना हो गया 62500 62500 अपना टोटल हो गया डैबिट साइड दा इस चो अपने लैस की करने क्लोजिंग इन्वेंटरी क्लोजिंग इन्वेंटरी अपनों किन्न दीती हुई है तई ही यार अपने को टोटल है था किन्ना आगया 39500 जो अपना 39500 आया है यह की आगया अपना कॉस्ट ऑफ गुड्ड सोल कि आपने जो सेल किती है हुदी रियल कॉस्ट आपनों किन्नी पहिए है सो बड़ा सिंपल है ओपनिंग इन्वेंटरी प्लस नेट परचेशेज प्लस डारेक्ट लेबर प्लस फ्रेट इन्वार्ड इक्वल टू 62500 लेस क्लोजिंग इन्वेंटरी किता अपने ता अपने को लागया COGS उन कोशिंच अपने को अग्गे पुच्छा हुया ग्रॉस प्रॉफिट ते लॉस कड़ो हुन देखो अपनों सेल भी और गीवन है सेल किनी है पंताली है आर्प्या बट सब तो बिला थो नहीं चेक नेट सेल इक्वल टू पंताली है और माइनस पंजी हार 40,000 ठीक है 40,000 नेट सेल हुई है तो ग्रॉस प्रॉफिट की में कट आँगे सेल दी वैल्यू चो रियल कॉस्ट माइनस करके 39500 जोदो माइनस करोंगे ता था दुकल 500 तो 500 थो टकी आ गया है जीपी ग्रॉस वैल्यू माइन नेगेटिव चांदी अगर सेल माइनस कॉस्ट अफ गूट सोल काटेगे माइनस वैल्यू अवे ता हो अपना ग्रॉस लोस बन जानता है आई होप थो नो एह चीज समझ लगियो एह स्लाइट ते आनल समझ लियो क्योंकि अग्गे जिनने भी कोश है ना बह माइनस कर दांगे तक ग्रॉस प्रॉफिट निकले होगा बास एहे दो फॉर्मूले हैं जिदे नल सारे अपने निमेरिकल निकले आनेगे अगे अपने कोशन्स ते आनने हैं कोशन्स तो नो दिखाऊंगा तुसी ट्राइ गरियो कि तो नो खुद तो अंसर निकल रहे सो देखो अपना फर्स्ट कोशन किया है विच ओव दा फॉर्मूला ले आना है कि की हुंद है क्यूंकि लेफ्ट साइड ते जिन्या भी जिचना सी ओपनिंग स्टॉक प्लस पर्चेज इस माइनस क्लॉजिंग स्टॉक फॉर्मूला है एक्वल टू सी ओ जीएस मैं एक वा अपनिंग स्टॉक प्लस पर्चेज इस माइनस क्लॉजिंग स्टॉक इक्वल टू सी ओ जीएस एना ने हुन देखो इक्वल टू जीरो लिखेवा है यानि कि सी ओ जीएस नू लेफ्ट साइड ते लिए आए सो यह अपने की स्टेट्मेंट बन गी ओ पी ओपनिंग स्टॉक पर्चेज इस माइनस क्लॉजिंग स्टॉक माइनस सी ओ जीएस एक्वल टू जीरो उन्हें है स्टेट्मेंट देख लो केड़ी बन रही है क्लोजिंग स्टॉक प्लस पर्चेज इस गलत है क्लोजिंग स्टॉक ता आप कदे एड कर दे नहीं हो मेंशे लेस कर दे हैं नेक्स देखो ओपनिंग स्टॉक माइनस क्लोजिंग स्टॉक माइनस पर्चेज इस पर्चेज इस आप माइनस कर दे नहीं कर दे हैंगे तो यह कि माइनस ख्रोंग स्ट्रॉक त्रहों है टेमाइन सी ओ जिये स्क्विए एल्ट से लेका है सो अपना सही अंसर किए c dv देख लो एक बार की लिखा है c o gs minus closing stock minus purchases minus opening stock इस सारा कुछ minus लिखा हो था है यह भी रॉँँ है यह भी रॉँँ है यह भी रॉँँ है यह भी रॉँँ है यह भी रॉँ है यह वी रॉँँ है So only अपना c answer है जो है करें Second question देखो कि यह है If cost of goods sold is Rs. 11,16,000 and sale is Rs. 12,40,000, then the amount of gross profit will be. हुँ देखो gross profit दा formula पिलना ते आंच लिया हो. कुछ भी अगर चीज पुछी है था पिलना थोने formula दिमाग चलियाना है कि की formula सीगा. ग्रॉस प्रॉफिट दा की formula सीगा, sale minus, sale minus COGS equal to GP या फिल लॉस. Cost of goods sold given है, sale given है, बहुत simple है. Less कर दो. किन अपने को लागया है? इक लख चौभी यार, so, अपना कही अंसर सही है, B. बहुत ही simple question सही है, थर्ड question देखो, what is the amount of gross profit when opening stock is 1200, closing stock is 600, sale is 30,000, cost of goods sold is by here, 750. त्यान रख्यों कोशिंच कई बार चीजा फालतु भी दित्यां हों दियाने, तांकि students नो confuse कर सकन. सो अपनों जो चीज़ चाहिए है, अपनों उसी नाल ही गड़ने है, हुन देखो, gross profit बुच्छे है, पहला देखो, sale given है, given है, cost of goods sold given है, given है, बास. बाकी चीज़ा आपनों कुछ नहीं चाहिए थी, ना opening stock चाहिए है, ना आपनों closing stock चाहिए है, क्योंकि अपना ए दो चीजा नाल ही formula complete हो गया. 30,000 minus 22750 is equal to 7250, so C answer is correct, आज एक opening stock चाहिए, closing stock आपनों फाल तुछ देता हो या सीगा, confused कर ली, सो ओही दस्या में है, तो पहला formula याद कर लो, उस तो बास बास थोने चीज़ देखनी है, sale given है, COGS given है, बास, that's it, next question. What is the amount of closing stock when opening stock is 4500, cost of goods sold is 54,500, purchases is 60,000, हुन देखो आपने closing stock करना है, closing stock term आपा किथे use कर दे है, जो दो आपा cost of goods sold कर दे है, सब तो पहला हो दा formula लिख लो क्यों दे, opening stock plus purchase minus closing stock is equal to COGS, बास हुन values put कर लो, opening stock की देता हुए, 4500, purchases, 60,000, closing stock आपाने करना है, COGS, 54,500, हुन देखो, minus closing stock एदली साइड राख लाँगे, 54500, minus, 60,000 plus 4500 गिनना हुद है, 64500 किनना हो गया, closing stock is equal to, यह माइनस करके किनना अंसर आया था, minus 10,000, minus minus plus, so closing stock किनना हो गया अपने को, 10,000, so अपना answer की है, C, बहुत simple question है, बस तो नहीं को आ रहा, दोनों formula ही आद कर ले था, तो उसी किसे भी type दा question काट सा दे हूँ, next question देख रहे है, what is the amount of purchases, when opening stock is 10,000, closing stock is 8,000, sale रूपीज, 1,10,000, and COGS is, रूपीज, 80,000, हूँ देखो, purchase करना है, purchase किज दे, which use होंदे, COGS दे, formula दे भीच, सब तो बेलना, फिर होंगी, technique अपनी, opening stock, plus purchases, minus closing stock, equal to COGS, simple है, बहुत है, purchase is अपने करना, opening stock का अपनों कितना की बने है, 10,000, plus purchases, आपने करना है, minus, 8,000, equal to, cost of goods sold किना है, 80,000, 10,000 minus 8,000, 2,000, 2,000 अधर जाके की हो जुगा, minus, minus, 2,000, क्यों, 10,000, minus 8,000, equal to 2,000, एदर प्लस दा सी हो दर जाके, minus दा हो गया, is equal to, purchase is equal to, 78,000, so अपना अंसर की है, A, भीच देखो, आपन विष्ट, फिर देखो, आपन विष्ट इक फाल्तु चीज़ की दिती हो, इसी, sales, इसलिए, exams, confuse ने होना, बस थोने, formula दे नाल ही चलना है, चाहिए, जिन्नी मर्जी चीज़ दिती होन, कोशंच, ओग confuse करने लिपाईया होनी है, तो अगर direct expenses कोई लिखे होना था, आपने include भुगरा काल लिए, लेकिन विष्ट अपनों sale दिती हुई है, एदा कोई काम नियागा, next question अदा, what is the amount of gross profit, or loss, when the cost of goods sold is 7,900, sale worth rupees 11,000, and purchase rupees 3,000, अपने की गड़ना है, gross profit, formula की उन्दा दा, sales minus COGS is equal to GPL loss, sale की नहीं अपने कोई, 11,000 minus cost of goods sold अपने कोई, 7,900, is equal to 3,100, so अपना अंसर किया है, B, इस फिर आपनों एक एक साचीज जिती सी, purchase इस जिर्जा कोई काम नियागा, next question, what is the purchase amount, when opening stock is 3,500, closing stock is 1,500, and COGS is 22,000, purchase इस करना है, opening plus purchases minus closing is equal to COGS, opening किन ना दिता होया है, 3500, purchases आपने करनी है, minus 1500, COGS 22,000, 3500, 1500 minus किते कितना हो गया, 2000, 2000 उदर जाके अपना की हो जुगा, minus, आ रहे हैंना समझ, 3500 minus 15,000, is equal to 2000, 2000 वो आपने right side ले गए, ता minus आ गया, इसलिए अपने 22,000 minus 2000 लिगया, so purchase is equal to 20,000, answer is A, I hope, थोनु मेरे अज़दा लेक्चेर समझ लग गया होगा, अगर थोनु कोई भी doubt होया, ता तुसी मेनू comment box, या फिर तुसी Instagram या Facebook ते मेनू दा सकते हो, ता next वीडियो जो मैं थोड़ अपना doubt clear करन दी कोशिश करूँगा, सो ए फॉर्मूले दुन्ना नू अच्छे तरिक्चे न लियाद रख लियो, क्योंकि कोई भी अगर question आया, इस related, ता तुसी या नू असानी नल सॉल्व कर सकते हो, तेंक यू